Shah Rukh Khan की Dunki फिल्म रिलीज़ हो गई है और आज हम इस वीडियो में उसी के Box Office Collection के बारे में बात करने वाले हैं डे वन की। आपको बता दूं जो ये फिल्म है इसको डायरेक्ट किया है Rajkumar Hirani ने और इस फिल्म में आपको Shah Rukh Khan के साथ Taapsee Pannu, Vicky kaushal जैसे एक्टर्स देखने को मिले थे और वहीं इस फिल्म में आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली। इसमें एक्शन भी है, थ्रिलर भी है, ड्रामा भी है और थोड़ी बहुत लव स्टोरी भी है इसमें। तो ये जो फिल्म है पूरी की पूरी एंटरटेनमेंट है और आपको ये फिल्म देखनी चाहिए। और जितनी भी आपने फिल्में देखी होगी Rajkumar Hirani की, कुछ वैसा ही है और ये फिल्म ऐसी होने वाली है जो कभी भी पुरानी नहीं होगी और इस फिल्म को आप जितनी बार देखोगे आपको हर बार कुछ नया नज़र आने वाला है। तो फिल्म के Box Office Collection की अब हम बात कर लेते हैं। फिल्म ने पहले दिन की कमाई जो की है वो की है करीब तीस करोड़ के आसपास की, जो कि कम नहीं है। फिल्म बहुत अच्छे लेवल पर निकली। आपको पता है कि वीकेंड्स पर रिलीज़ नहीं हुई, थर्सडे को रिलीज़ हो गई फिल्म, वहीं फ्राइडे, सैटरडे, संडे, तो ये तीन दिन इनको मिल जाते हैं, तो क्या पता फिल्म और अच्छा खासा काम कर जाए। वहीं सलार फिल्म भी रिलीज़ हो गई है और उसके Box Office Collection के बारे में भी हम बात करेंगे। लेकिन Shah Rukh Khan की जो ये फिल्म है Dunki, उसने पहले दिन तीस करोड़ के आसपास की कमाई की और एक्सपेक्टेशंस है कि यह फिल्म कुछ ही दिनों में, तीन से चार दिनों में सौ करोड़ को आराम से पार करने वाली है और हमें नए रिकॉर्ड टूटते हुए नज़र आने वाले हैं। SRK की दो फिल्में और जो रिलीज़ हुई थी इस साल, उन्होंने भी काफ़ी अच्छा खासा काम किया बॉक्स ऑफिस पर। अब देखते हैं कि ये फिल्म क्या कमाल करने वाली है। खैर, इस वीडियो में बस इतना ही। बाकी फिल्म, वेब सीरीज़ और गाने से रिलेटेड अपडेट्स के लिए इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं अगली वीडियो में।